मेकिंग चार्ज सिर्फ बारा परसेंट फ्लैड दगरू से ज्वेलर्स जीम रोड नियर रेडियो इस्टेशन दर्भंगा ओफर केवल 15 दिनों के लिए रोटी शोटी वन स्टेप अहेड अ मल्टी कुजन फैमिली रेश्टोरेंट राजकुमार गंच दर्भंगा अब रूफ टॉप लाउंज भी खास आपके लिए तेरह वर्षों का आपका साथ बनाता है हमारे रेश्टों को खास विकी टीवियस भट्यारी सराय दर्भंगा हैरो इंग्लिस स्कूल दर्भंगा अफिलेटेट तो CBSE अप टो 12th, new admission is going on for class nursery to 9th, special classes for new students दर्भंगा इस्थित जिला आतीती गृह में सांसत डॉक्टर गुपाल जी ठाकुने इंडियन ऑउल कॉर्पोरेशन लिमिटेड, I.O.C.L., भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, B.P.C.L. एवं हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, H.P. सी एल के पेट्रोलियम गैस सी एंजी एवं पी एंजी डिवीजन के वर्य अधिकारियों के साथ उच्चस्तरिय बैठक कर दर्भंगा में चल रहे उज्वला यूजना गैस सिलिंडर कनेक्शन एवं वितरन पेट्रोल पंप गैस एजेंसी सी एंजी पंप अंडर गैस पेट्रोल पंप क्रिया शील है और आने वाले दिनों में कई और नए जगों पर पेट्रोल पंप खोले जाने का प्रस्ता ऑप्रक्रिया धीन है। सांसदने अधिकारियों को ग्रामीन एवं छेतर में जरुरत के अनरूप नए पेट्रोल पंप खोलने एवं सभी पेट्रोल पंप पर सरकारी नहीं मानुसार दिये जाने वाले शुविदा जिसमें फ्री हवा पानी पीने का महिला एवं पुरूस के लिए अलग लग शौचा लैफोन की शुविदा साइथ फस्ट एट कीट की शुविदा अपलब्द कराने का निर्देश दिया पटना के मौरिया होटल में बिहार टॉक सीजन चार अंतररास्टिय युवा सम्मान समारो का आयोजन किया गया जिसमें मंगल पांडे, स्वास्त मंत्री एवं प्रेम कुमार, परियावरन मंत्री बिहार तता आईजी विकास बैभब के द्वारा मुथिलांचल के संजीब कुमार को सम्मानित किया गया एवं बेस्ट मोटिवेसनल स्पिकर आप बिहार के अवार्ड से नवाजा गया लोगों ने कहा कि संजीब कुमार युवाओं को ससक्त बनाने का कारे कर रहे हैं जो बहुती सराहनी है इनके प्रियास से युवाओं में एक नई उर्जा का संचार हो रहा है जो बिहार को नई दिशा की उड़ली जाएगी इस बिहार टॉक में बिहार के अनेक जिलों से अलग-अलग कारे छेतर में कारे कर रहे हैं संचीब कुमार ने अपनी सफलता और सम्मान पर बताया कि इस तरह के कारेकरम से युवाओं की प्रतिभा को एक नई पहचान मिलती है जिससे आने वाली पीडी भी बिहार के विकास के लिए और जानुवित होती है बिहार में इस तरह कायोजन का पहल करने वाले संस्थान का उन्होंने आभार जताया सरकारी जमीन को बेचकर हो रहे माला माल प्रसाशन बना है मुक दर्शक दर्भंगा जिले में भूमाफियाओं के होसले एतने बुलंद हैं कि वे स्वयम को ही कानून समझने लगे हैं और कानून को अपने हाथ में लेकर किसी की जमीन पर अवैद कबजा करने से नहीं चूक रहे हैं ताजा मामला सदर अंचल दर्भंगा के मधपूर मौजे से जुड़ा हुआ है अनवाद बिहार सरकार जमीन खरीद बेच का बड़ा मामला प्रकास में आया है सरकारी तौंतर की मिली भगत से कारोबारी सरकारी जमीन को पचास लाग से एक कडोर प्रती कठा के दर पर बेच रहा है जबकि इस बात की जानकारी भूमी सुधार उपसमाहरता सदर को हाला की जब लगी तो उन्होंने ततकाल मौखी का आदेश दे कर खरीद बिक्री पर रोक लगा दी है दरसल पूरा मामला सदर अंचल अंतरगत मौजा मधपुर इंजिनिरिंग कॉलेज एनच 27 से सटे हुए अनवाद बिहार सरकार की दरजन और एकड़ जमीन की है जिसे कुसम कुमारी देवी के दोरा बेचा जा रहा है जबकि उनके वन्सरज के नाम से कोई पुराना खतियान या क्यवाला प्राप्त नहीं है कुसम कुमारी देवी उक्त बिहार सरकार जमीन पर मालिक कैसे बनी यह भी एक बड़ा सवाल है इस बात को लेकर ग्रामीनों ने डियम दर्भंगा को आविदन देकर उच्चिस्तरी जाच की मांग की है आविदक का दावा है कि भूमापिया अविम सरकारी कर्मचारी के गठ जोड से गलत बीटी एक्ट का हवाला देकर पूरे जमीन को कबजा करने का खेल खेला गया है वहीं संदर में जब भूमी सुधार उपसमाहरता सदर संजीत कुमार से बात की तो उन्होंने कहा कि प्रारंबिक जाच में दस्तावेज के नुसार या जमीन बिहार सरकार प्रतीत हो रही है अभी फिलाल इस स्थल के खरीद बेच पर रोक लगा दी गई है साथ ही बहुत जल लिखीत आदेश भी निर्गत कर दिया जाएगा वहीं उन्होंने कहा कि सदर अंचल अधिकारी से जमीन संबंदित दस्तावेज की मांग की गई है वं सवी साक्षियों का आकलन किया जा रहा है शूत्रों की माने तो सरकारी जमीन जो तकरीबन 11-12 एकड़ है जिसको हत्याने के प्रकरन में राजस्व के बड़े पदा अधिकारी की संलिप्तता हो सकती है बिहार सरकार दोरा उच्चिस्तर ये निस्पक्च जांच हुई तो राजस्व विभाग के कई आला अधिकारी और बड़े नामचीन कारुबारियों की भी जांच की जद में वे आ सकते हैं कि बचपन से सुन रहे हैं कि ये जमीन बिहार सरकार है तो इधर में आके कुछ दबंग लोग जो है सो इसको भूमाफिया सब बेच दिया बेचने का बाद जो है इसके बाद हम गरामीन जो है सो इस पर अपना अभार परकट किये उसके बाद कुछ साक्ष उपलब्ध हुआ उसके बाद हम लोग जो है सो पैटिशन बगर तयार करके उसके बाद जो है सो आगे बढ़ाये हैं अब सरकार से आदेश है हम लोग का कि सरकारी समपति है तो इस पर जो है सो शिख्छा से जुड़ा कोई संस्थान दे या होस्पीटल दे जो जन्म हित में लाब हो आम पबलिक को परसानी नहीं जिलना पर है अभी तक क्या हो पाया है अभी तक तो सुने है कि DCLR साहब जो है सो आदेश किये हैं कि अबैध इस पर जो है सो निर्वान हो रहा है इसको रुक लगाया जाए ज्वेलरी की दुनिया का चमकता सितारा आभुसन जो चुरा लेंगे आपका दिल दगरू से ज्वेलर्स जीम रोड रेडियो इस्टेशन के निकट दर्भंगा हॉल माक ज्वेलरी की पूरी सुरिंखला सोना चांदी एवं हीरों के मनमोहक आभुसन किसना एवं जोर्बा क के डाइमंड्स की अनुखी रेंज आभुसनों के सुद्धता जांचें बिलकुल मौफन आज रविवार को अखिल भारतिय विद्यार्थी परिशा दर्भंगा एकाई के द्वारा प्रतिवर्स गर्मी की छुट्टियों में आजित हो रहे नेसुल्क प्रसिक्षन हेतू सर परजना निखार सीविर अंतरगत आज योग मेहदी मिधिला पेंटिंग ब्यूटिशन फाइन आर्ट संगीत वम्रित्यादी विश्यों का प्रसिक्षन दिया गया प्राताकाल में वर्ग का आरंब योगाचारे विरेंद्र कुमार सिंग द्वरा प्रार्थना पस्चात आ माई आर्ट की प्रसिक्षका प्रियंका ने फरें मिना बनाना बताई संगीत के प्रसिक्षक मानज ध्याने भृतिया लोग गीत का अब्यास कराया वित्यव प्रसिक्षक श्रेयादी कतक ने पस्तिठे इसनातक प्रथम सेमेस्टर में नामांकन को लेकर संसोधी चेहन सूची प्रकासित मिधला विश्विद्याले में नामांकन 24 जून से ही होगा ललित नारान मितलब विश्विद्याले के डीन छात्र कल्यान कारियाले ने इसनातक प्रथम सेमेस्टर सत्र दोहजार चौबीस दोहजार अठाईस में नामांकन के लिए संसोधी चेहन सूची विश्विद्याले के वेबसाइट www.lnmu.ac.in पर प्रकाशित कर दी है इसी संसोधित चेहन सूची के आधार पर नामंकन प्रक्रिया पुर्व निर्धारित कारिक्रम के नुसार 24 जून से ही होगी चात्र कल्यान अध्यक्स प्रफेसर विजय कुमार यादब ने बताया कि पहले रज्य सरकार के आधेश अनुसार बढ़े आरक्षन रोस्टर के आधार पर नामंकन की प्रथम चेहन सूची विश्विद्याले की वेबसाइट पर अपलोड की गई थी अभिलंब यथा संसोधन के उपरांद सूची प्रकासित की गई है ताकि नामंकन और सत्रा रंब में किसी भी प्रकार का अभिलंब नहीं हो और छात्रहित में कारे संपादित हो 39 years of service, build your child's future here, Don Bosco School, BB Parker, Darbhanga, affiliated to CBS in New Delhi, up to 10 plus 2 level, dedicated team of highly experienced teachers for all-round development of your children, secured and disciplined environment, transport facilities available, hurry up, admission open and admissions are free. स्मार्ट बाजार से सुरू हुए मामुली विवाद ने जो गंभी रूप लिया, उस मामले में मारपीट में घायल जीलानी की पटना में मौत की दुखत खबर है, परिजनों में मच गया है कोहराम कुछ दिनों पहले, नेशनल सिनेमा दरभंगा के निकट स्मार्ट बाजार में थूख फेकने के मामुली विवाद से जो जगड़ा सुरू हुआ, उसने गंभीर रूप ले लिया था, तक्रीबन दस के करीब लोगों ने मौहमद जीलानी नाम के लड़के को जम कर पीटा था, पहले उसे सिटी हॉस्पिटल ले जाया गया, वहां से पारस अस्पताल और फिर उसकी स्थिती की गंभीरता को देखते हुए उसे पटना ले जाया गया था, इलाके के लोगों ने आकरोस्पुन प्रदर्सन किया था, कोतवाली थाने पर, कोतवाली थाने को घेराव भी उसका हुआ था, और आखिरकार तीन लोगों को गिरफतार भी किया पुलिस ने, लेकिन आज जीलानी की जो घायल लड़का जीलानी है, उसकी पटना में दुख मौत हो गई है, परिजानों में मच गया है, कोहराम या बड़ी ख़बर इस वक्त दर्बंगा से, दर्बंगा शहर के बीचो बीच नेशनल सिनेमा का निकट दो दिन पहले हुए, मार पीट के जबरदस्त मामले में, घायल मुहमत जीलानी की आज पटना के अस्पताल में द घायल मुहमत जीलानी की इलाज के दौरान रविवार की सुबह मौत की ख़बर है, मौत की ख़बर आते ही परिवार में कोहराम मच गया है, सभी का रो रोकर बुरा हाल है, परिजन जीलानी के बहतर इलाज के लिए इस्थानिय निजी अस्पताल से लेकर उसे पटना गए कोतवाली थाना देक्स राहुल कुमार की माने तो घायल युवक के परिजन शनिवार की दो पहर बाद बहतर इलाज के लिए पटना ले गया थे उसे, लेकिन रविवार की सुबह मौत हो जाने की सूच ना मिली है, इसके बाद मुहमत जीलानी का पोस्ट माटम पीच शीच पोस्त में बेज दिया है, वहीं फरार अन्य आरोपियों की गिरफतारी के लिए छापे मारी की जा रही है, जल्दी उसे गिरफतार कर लिया जाएगा कहना है पोलिस का, फरार आरोपियों में मौहमत आजहर, मौहमत शहीदूल और दासिर, मौहमत शमसेर, सभी छोटी मुन बाता बाती होने लगी, जिसे बाजार के स्टाफ ने दोनों को अलग-अलग कर दिया, फिर दोनों अलग-अलग खरीदारी भी करने लगे, इस मार्ट बाजार से ही शानवाज ने अपने पिता समयत आन्य लोगों को मुबाइल से सूचना दे री, कि उनके साथ मार पीठ तो अपने दोनों बच्चों को समझा बुजा कर मामले को शान्त करवा सकते थे, दूसरे पक्ष को भी समझा बुजा कर मामले को शान्त करवा सकते थे, लेकिन वा बेटे की बातों में आकर जिलानी के जीवन को खत्रे मोनों ने डाल दिया, मार पीट कर सब उनों से घायल क और इसकी दुखत मौत रवी बार को पटना में इलास के दौरान हो गई बार को पना में इलास के दो कि दौरान हो गई